हिंद, वंदे मातरम। तो फाइनली दोस्तों दिल्ली पुलिस का यहाँ पर आंसर की जारी कर दिया गया है। सभी अभ्यर्थी ने अपना अपना आंसर की देख लिया होगा, अपना स्कोर कितना आ रहा है सभी ने अपना स्कोर देख लिया होगा। तो दोस्तों काफी सारे स्टूडेंट जो कमेंट किए कि फिजिकल के लिए कितने नंबर पर बुलाया जाएगा, तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप लोगों को कट ऑफ बताने वाले हैं कि दिल्ली पुलिस ने अपने नोटिस में कितना नंबर बताया है कि हम आपको इतना नंबर यदि आप लाते हैं तो हम आपको फिजिकल के लिए बुला लेंगे। और दोस्तों अभी जो अभ्यर्थी, जितने भी अभ्यर्थी है जो अपना आंसर की देखा है, और दोस्तों आप लोगों को तो पता ही होगा कि दिल्ली पुलिस ने सबको रुलाया है, लेकिन भाई सबके साथ ऐसा हुआ है तो कट ऑफ कितना जाएगा, सबसे ज्यादा अभ्यर्थियों को कितना नंबर आ रहा है दिल्ली पुलिस के एग्जाम में, साथ में फिजिकल के लिए कितने अभ्यर्थी का रिजल्ट जारी किया जाएगा। फिजिकल जो अब आप लोगों का दोस्तों नेक्स्ट प्रोसेस है फिजिकल, उसके लिए कितने गुना अभ्यर्थी का रिजल्ट जारी किया जाएगा, फिजिकल की संपूर्ण जानकारी हम देंगे, लंबाई, रनिंग, चेस्ट, लंबी कूद और ऊंची कूद। तो बने रहिए इस वीडियो में, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो आज की इस वीडियो में हम शुरुआत करेंगे वह फिजिकल को लेकर शुरुआत करेंगे कि भाई फिजिकल जो आप लोगों का होने वाला है, जो आगे आपका नेक्स्ट प्रोसेस है फिजिकल। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 170 सेंटीमीटर हाइट है किसका, ओबीसी का, एससी का, ईडब्ल्यूएस का और यूआर का, समझ गए, 170 सेंटीमीटर। और एसटी को यहाँ पर 5 सेंटीमीटर का छूट मिलेगा, समझ गए। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर देख लीजिए हाइट बताया गया है एसटी कैंडिडेट, और जो नागालैंड से है, अरुणाचल प्रदेश से है, मणिपुर से है, त्रिपुरा से है, लद्दाख से है, उनको 5 सेंटीमीटर का छूट मिलेगा। बाकी 170 सेंटीमीटर हाइट लगेगा, चाहे आप ओबीसी हैं, एससी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं या यूआर है, समझ गए। अब यहाँ पर चेस्ट की बात करें तो इक्यासी से लेकर पचासी, मतलब इक्यासी सेंटीमीटर आपका नॉर्मल होना चाहिए और 4 सेंटीमीटर दोस्तों आपका फुलाव होना चाहिए दिल्ली पुलिस में। दोस्तों आप लोगों को लग रहा होगा कि दिल्ली पुलिस का जो फिजिकल है हम हंसते खेलते निकाल लेंगे, तो दोस्तों ऐसी गलतफहमी में मत रहिए प्लीज मेरे भाइयों, ऐसी गलतफहमी में आप लोग मत पड़िए, क्योंकि दिल्ली पुलिस का जो भाई फिजिकल होता है वो थोड़ा लेवल उसका हार्ड होता है, समझ गए। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक यहाँ पर 4 सेंटीमीटर का फुलाव चाहिए और यहाँ पर जो है चार सेंट यहाँ पर छूट भी मिला है 5 सेंटीमीटर का एसटी को, समझ गए। और जो स्टाफ है एमटीएस का स्टाफ दिल्ली पुलिस और हिल्स एरिया से जो है उनको 5 सेंटीमीटर का छूट मिला है दिल्ली पुलिस में चेस्ट का। तो ये था मेल का। बात करते हैं फीमेल का, तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर चाहिए लंबाई, समझ गए, एक सौ संतावन, एक सौ संतावन सेंटीमीटर लंबाई चाहिए महिला कैंडिडेट का। और यहाँ पर 155 सेंटीमीटर जो मांगा गया है वह एससी और एसटी को। तो दोस्तों दिल्ली पुलिस में महिला में जो एससी और एसटी हैं उनको 5 सेंटीमीटर का छूट मिला है, समझ गए। इसके बाद चेस्ट नहीं मापा जाएगा। अब इतना आप लोग समझ गए। अब चलिए चलते हैं, आप लोगों का जो नेक्स्ट प्रोसेस है वह है रनिंग। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, जो 30 ईयर्स तक, 30 साल के अंदर है, समझ गए, 30 साल तक, समझ गए, जो 30 साल तक हैं, 20 के हैं, 25 के हैं, या 26 के हैं, या 27 के हैं, या 28 के हैं, या 29 के हैं, तो उनको रेस जो है 1600 मीटर 6 मिनट में कंप्लीट करना पड़ेगा। 1600 मीटर, समझ गए, कितने मिनट में, 6 मिनट में, समझ गए। और लॉन्ग जंप जो है 14 फीट आपको कूदना लॉन्ग जंप करना पड़ेगा 14 फीट। और हाई जंप देख लीजिए 3 पॉइंट यहाँ पर दिया गया है 9 फीट, समझ गए। तो यहाँ पर आप लोगों को 3.9 फीट आपको यहाँ पर जो है वो करना पड़ेगा क्या, हाई जंप। लॉन्ग जंप 14 फीट और इसके बाद 6 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा जो 18 से लेकर 30 साल के बीच में है, समझ गए। अब देखिए 30 साल से 40 साल के जो है उनको 7 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा, 13 फीट लॉन्ग जंप है और 3.6 फीट इनका हाई जंप है। अब जो 30 से जो 40 से है एभव है, जो 40 से ऊपर है उनको देखिए 8 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा, 12 फीट हाई जंप, 3.3 फीट इनको आ, या हाई जंप करना है और 12 फीट लॉन्ग जंप है। तो दोस्तों दिल्ली पुलिस में हाई जंप लॉन्ग जंप भी है। अब देखिए महिला कैंडिडेट का जो 18 से 30 के हैं उनको 8 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा, लॉन्ग जंप 10 फीट करना पड़ेगा, हाई जंप तीस तीन फीट करना पड़ेगा। अब देखिए जो 30 से 40 साल के हैं महिला कैंडिडेट उनको 9 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा, 9 फीट उनको हाई जंप लॉन्ग जंप है और 2.9 फीट उनको हाई जंप है। अब जो 40 साल के महिला हैं, जो 40 साल से ऊपर है, उनको 10 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा, 8 फीट उनका हाई जंप लॉन्ग जंप है और 2.6 फीट उनका हाई जंप है। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि दिल्ली पुलिस में 1600 मीटर रनिंग है 6 मिनट में, 7 मिनट में, 8 मिनट में। तो 18 से लेकर 30 साल के बीच यदि आपको है, आप हैं तो 6 मिनट में आपको 1600 मीटर रनिंग करना पड़ेगा, 14 फीट लॉन्ग जंप करना पड़ेगा, 3.9 फीट हाई जंप करना पड़ेगा। तो सबसे ज्यादा अभ्यर्थी जो फेल होता है वह लॉन्ग जंप और हाई जंप में। चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अब चलिए चलते हैं हमारा जो नेक्स्ट का प्रोसेस है, जो हमने आप लोगों को बताया था शुरू में कि फिजिकल के लिए कितने गुने अभ्यर्थी को लिया जाएगा। तो दोस्तों दिल्ली पुलिस का जो आप लोग जाइए, यदि आपके पास नोटिफिकेशन है दिल्ली पुलिस का तो आप लोग जाइए और इस नोटिफिकेशन में जो आपके पास दोस्तों नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन में आप लोग ध्यान से जाइए और 16.4 नंबर में देखिए, पॉइंट चार नंबर में देखिए, the candidate scoring below mention, mention cut off marks normalised will be considered eligible for short listing the next stage PE PMT। देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर फिजिकल जो आप लोगों का फिजिकल होने वाला है उनके लिए नेक्स्ट प्रोसेस, जो अभ्यर्थी यहाँ पर बताया गया है कि सीबीटी में कट ऑफ मार्क्स और नॉर्मलाइज जो किया जाएगा वह नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। तो देख लीजिए जो अनरिजर्व कैटेगरी के हैं पैंतीस, समझ गए दोस्तों, पैंतीस, समझ गए, यहाँ पर पैंतीस नंबर लाने पर उनको बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए। यहाँ पर देखिए इसके बाद जो एससी एसटी ओबीसी ईडब्ल्यूएस है उनको तीस, समझ गए, उनको तीस नंबर, और जो ईएसएम है उनको पच्चीस, समझ गए, पच्चीस। यहाँ पर देख लीजिए, आप लोग भी जाइए और आप, आपका जो नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन में जाके आप लोग देख लीजिए, इतने नंबर पेज में बता दिया गया है कि भाई जो नेक्स्ट जो हमारा कट ऑफ होगा फिजिकल के लिए वो देख लीजिए, अनरिजर्व के लिए पैंतीस होगा, एससी एसटी ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए तीस होगा, देख लीजिए यहाँ पर बताया गया है, और ईएसएम के लिए पच्चीस होगा। ये है फिजिकल के लिए कट ऑफ, पीई देख लीजिए, पीई और एमटी देख लीजिए यहाँ पर बता दिया गया। ये आप फाइनल कट ऑफ इसको नहीं मान लीजिएगा कि ये फाइनल के लिए है, नेक्स्ट प्रोसेस के लिए, मतलब फिजिकल और एमटी के लिए ये जो है कट ऑफ है। अनरिजर्व के लिए पैंतीस है, एससी एसटी ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए तीस है और ईएसएम के लिए पच्चीस है। अब देखिए candidate will be shortlisted category wise the basis their merit, uh, computer based examination for appearing PE PMT. The number of candidate shortlisted PE, PE PMT on the basis their merit computer based examination will be around बारह time the number of vacancy। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आप लोगों का जो वैकेंसी जो अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा तो कितना है आप लोगों की पोस्ट की संख्या सात हजार पाँच सौ सैतालीस, सात हजार पाँच सौ सैतालीस गुने बारह, नब्बे हजार पाँच सौ चौसठ अभ्यर्थियों का यहाँ पर रिजल्ट जारी किया जाएगा। नोटिस में लिख दिया है, आप लोग भी ये नोटिस देख सकते हैं, समझ गए, आप लोग भी ये नोटिस देख सकते हैं। ये ना यहाँ पर देखिए बारह बताया गया है, मैं आप लोगों को थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए बताया गया है बिल भी बारह टाइम बारह गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए, समझ गए, बारह गुना अभ्यर्थी को दिल्ली पुलिस में बुलाया जाएगा, किसके लिए, फिजिकल के। और बता दिया गया है कि एडमिशन सर्टिफिकेट, आपका जो एडमिट कार्ड है पीई पीएमटी के लिए वह दिल्ली पुलिस के वेबसाइट पर आपको मिलेगा, और फिजिकल जो आप लोगों का है वह दिल्ली पुलिस करा रही है कंडक्ट दस सेंटर पर, कुल दस सेंटर पर इस बार आपका फिजिकल होगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो सूचना आ रहा है कि रिजल्ट दस तारीख को आएगा।
और 22 तारीख से फिजिकल है। तो दोस्तों अभी कोई पक्की खबर नहीं आई है, जैसे कोई पक्की खबर आएगी तो हम बता देंगे। और आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, दोबारा मैं आप लोगों को बता दूं कि केवल 12 गुना अभ्यर्थी को, समझ गए, पोस्ट की संख्या है सात हजार पाँच सौ सैंतालीस और गुने यहाँ पर कर देंगे बारह, नब्बे हजार पाँच सौ चौंसठ अभ्यर्थी का रिजल्ट आएगा और नब्बे हजार पाँच सौ चौंसठ अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा पीई पीएमटी के लिए। समझ के दोस्तों, पीई पीई और एमटी के लिए। तो दोस्तों यदि एक चीज बता दें कि जितने भी अभ्यर्थी अभी अपना आंसर की देखे हैं, सबसे ज्यादा अभ्यर्थी कमेंट किए हैं कि भाई मेरा पैंसठ से और सत्तर के बीच में, मतलब कि पैंसठ और साठ से पैंसठ और सत्तर के बीच में हमारा नंबर आ रहा है, समझ गए, जो आ, नंबर है वह नंबर आ रहा है, समझ गए। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, कट ऑफ आपका ज़्यादा नहीं जाएगा, कट ऑफ कम ही रहने वाला है। नॉर्मलाइज्ड भी किया जाएगा और आपको नॉर्मलाइज्ड किया जाएगा फिजिकल के फिजिकल के जो लिए कट ऑफ बनेगा उसके लिए भी नॉर्मलाइज्ड किया जाएगा। यहाँ पर साफ साफ लिख दिया गया है। तो कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगा, फिजिकल के लिए कम ही कट ऑफ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं बारह गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा, नब्बे हजार पाँच सौ चौसठ अभ्यर्थी का रिजल्ट आएगा केवल दिल्ली पुलिस में। तो यदि आपका भाई अच्छा खासा कट ऑफ है, अभी तो हम आप लोगों को दिखा दिए, यहाँ पर देख लीजिए अनरिजर्व के लिए पैंतीस पे बोला है, S C S T O B C W S के लिए तीस पर बोला है और ई एस एम के लिए पच्चीस पे बोला है कि हम फिजिकल के लिए बुलाएंगे। तो फिजिकल की तैयारी में लग जाइए। फिजिकल के लिए हमने इस वीडियो में सारा कुछ बता दिया। यदि आपके पास कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है, कुछ समझ नहीं आ रहा है दिल्ली पुलिस के फिजिकल के बारे में, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।